नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, भारत के पांच बार के विश्व चैंपियन Viswanathan Anand जी का करिश्मा लगातार जारी है। नॉर्वे चेस के दूसरे दिन उन्होंने वेस्लिन Topalov को हराया। वेस्लिन Topalov के खिलाफ उन्होंने विश्व चैंपियनशिप खेली थी। पुराने प्रतिद्वंदी हैं दोनों, और इस जीत का कमाल ये हुआ है कि बावन वर्षीय Viswanathan Anand जी ना सिर्फ टूर्नामेंट लीड कर रहे हैं बल्कि world ranking में नौवें स्थान पर पहुंच गए हैं। हम सभी जानते हैं कि दशकों तक Viswanathan Anand जी विश्व के टॉप टेन तो क्या टॉप फाइव, टॉप थ्री का हिस्सा रहे हैं, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। लेकिन आ, हमने देखा है कि पिछले कुछ साल से वो टॉप टेन से बाहर हो गए थे, करीब करीब एक साल डेढ़ साल का वक्त हो चुका है, और एक बार फिर से उसमें उन्होंने जगह बनाई है जो शायद किसी ने सोचा भी ना हो। और मुझे लगता है कि जहाँ तक नेपोमिन्सी के पॉइंट हैं टू सेवन सिक्स सिक्स, वहाँ तक भी पहुँचना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं नज़र आ रही है, जैसा कि वो अभी खेल रहे हैं। तो खैर ये जो भी होगा वो तो हम देखेंगे ही। लेकिन कल आनंद जी के गेम में उन्होंने एक और चीज़ हम सभी को सिखाई, और वो बहुत ही सीखने वाली चीज़ है कि कैसे जब गेम बराबरी का हो या उससे थोड़ा सा पीछे चल रहा हो, कैसे आप अपनी चालों से सामने वाले के ऊपर दबाव बना सकते हैं, और सामने वाले का समय जो है, टाइम जो है, वो भी चेस में उतना ही एक इम्पॉर्टेंट रोल है कि कैसे सामने वाले को दबाव में लाना है। तो आइए देखते हैं इस मुकाबले में क्या कुछ हुआ। Viswanathan Anand जी यहाँ पर ब्लैक पीसेस से खेल रहे थे और Topalov के खिलाफ उनका रिकॉर्ड हमेशा से बहुत अच्छा रहा है, और ख़ासतौर पर विश्व चैंपियनशिप में Topalov को हराने के बाद से आनंद जी ने हमेशा Topalov के खिलाफ जो है अच्छा स्कोर किया है। D four, D five, C four, और आनंद जी ने आज यहाँ पर लाइन खेली queen's gambit accepted, D into C four, okay, E four, now B five, A four. अब ये बहुत ही लॉजिकल है कि आपका एक एक्स्ट्रा पॉन जो है सामने वाला जो है वो लेना चाह रहा है, तो यहाँ पे ए फोर सबसे स्टैंडर्ड लाइन है, और आप आइडिया है कि हम यहाँ पर बी फाइव को भी मारेंगे, वाइट का आइडिया है, और फिर बाद में सी फोर भी कमज़ोर है। तो ब्लैक बोलता है नहीं मैं अभी और सपोर्ट दे सकता हूँ, तो वाइट बोलता है ठीक है मैं बी फाइव पे एक और अटैक करता हूँ नाइट को लाके, और यहाँ पर ब्लैक जो है फाइनली पॉन पुश करता है बी फोर पर। अब इसका आइडिया ये होता है कि एक तो ये पॉन थोड़ा ज़्यादा आगे चला गया है, दूसरा इस पॉन के आगे जाते ही आप सी फोर का पॉन जो है वो अकेला हो गया। अच्छा, यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा लाइन खेली जाती है वो लाइन खेली जाती है नाइट ए टू। इमीडिएटली आप एक बी फोर पे भी प्रेशर रखते हैं, ब्लैक कंटिन्यू करता है नाइट एफ सिक्स और फिर E five, knight D five, bishop C four, और ब्लैक ई सिक्स करता है और पोजीशन जो है कमोबेश इक्वल हो जाती है। लेकिन यहाँ पे Topalov ने लाइन चुनी नाइट बी वन, जो कि काफ़ी कम खेली गई है। ओके, ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं खेली गई। अभी इन दिनों में हम देखें तो डुबोव ने डुबोव ने अरुण के खिलाफ उपयोग करी, शैकलैंड ने बैकरॉट के खिलाफ इस्तेमाल करी, ये लेटेस्ट खेला जो जा रहा है। ले कॉमलिंग ने जो है Praggnanandhaa के खिलाफ ये लाइन खेला है, तो काफ़ी खेला गया, लेकिन एक सौ सत्तर गेम ही डाटाबेस में आपको मिलेंगे, मतलब नया नया यही ट्रेंड में है। तो निश्चित तौर पर आनंद जी की भी तैयारी थी। आनंद जी ने खेला बिशप ए सिक्स। अब सी फोर का पॉन एक बार फिर से बचाया। तो मतलब इसमें कुल मिला के ब्लैक की कोशिश ये होती है कि पता है पॉन तो कभी ना कभी देना है, लेकिन वाइट को परेशान रखा जाए और धीरे धीरे अपने मोहरों को निकलते जाएं। ठीक है, इन्होंने खेला क्वीन सी टू। अब एक बार फिर से आप देखिए कि सी वाले सी वाले पॉन पर अटैक है, लेकिन बदले में ब्लैक को एक डी फोर का पॉन और मिल रहा है टेम्परेरी, क्योंकि बाद में पॉन देने पड़ेंगे। Queen into D four, Anand ji ने पॉन ले लिया। वाइट खेलता है नाइट एफ थ्री, अब टेम्पो के साथ पीस निकल रहा है। क्वीन डी सेवन, अभी आप देखो तो धीरे धीरे आपको दिखेगा कि ऐसा लग रहा है आफ्टर बिशप सी फोर की वाइट के तो सारे पीसेस बोर्ड पर आते जा रहे हैं, जबकि ब्लैक का सिर्फ क्वीन बोर्ड पर रखा हुआ है। और यहाँ पर queen into C four, bishop into C four, knight into C, queen into C four जो है वो हो जाता है। और अब आनंद जी यहाँ पे चाल खेलते हैं ई सिक्स। ज़रूरी है कि आपके दूसरे मोहरे जो है गेम में आए। ओके, बिशप ई थ्री खेला यहाँ पे वाइट ने। अभी भी आप कंपेयर करोगे तो वाइट के पास यहाँ पर एक पॉइंट ज़रूर कम है, लेकिन ब्लैक के वाइट के दो माइनर पीसेस बाहर हैं, क्वीन बाहर है, जबकि आनंद जी का सिर्फ क्वीन यहाँ पे बाहर है। तो ये जो ओपनिंग है यहाँ पे हल्का सा आनंद जी अपने आप को फंसा हुआ महसूस कर रहे थे, उन्होंने इंटरव्यू में भी बोला। अब आनंद जी खेलते हैं नाइट एफ सिक्स, जो कि एक नॉवेल्टी है, इससे पहले क्वीन बी सेवन वगैरह खेला गया है। ठीक है, तो आनंद जी ने यहाँ पे नाइट एफ सिक्स खेला। Topalov ने खेला knight F D sorry knight B D two, bishop E seven, castle castle, और काफ़ी हद तक समस्या जो है कम से कम राजा की सुरक्षा को लेकर के आनंद जी की जो है वो ठीक हो गई थी। अब यहाँ पर रुक एफ डी वन के बाद आ, आनंद जी के ऊपर एक चैलेंज था कि अब वो पोजीशन को सॉल्व कैसे करते हैं, क्योंकि अभी भी ये नाइट का गेम में आना बाकी है। और यहाँ पर Viswanathan Anand जी ने डिसाइड की बहुत ही एक अच्छा वेरिएशन, जहाँ पर उनके दो पॉइंट जाएंगे और वो पॉइंट डाउन हो जाएंगे, लेकिन उनके पास कंपनसेशन होगा। और इसी को कहते हैं कि कोई भी बड़ा प्लेयर जो है वो पॉन बचाने की जगह एक्टिव प्ले खेलने की तरफ देखता है। और आनंद जी ने यहाँ पे वो मूव खेली सी फाइव, जो मुझे लगता है कि इस मैच में उनके जीतने का कारण भी बनी, क्योंकि सी फाइव के बाद Topalov ने बहुत ज़्यादा टाइम लिया बोर्ड के ऊपर इस चाल का जवाब देने के लिए। बहुत ज़्यादा टाइम लिया, मतलब आधे घंटे से भी ज़्यादा समय उन्होंने लिया इस चाल का जवाब देने के लिए। तो तो आनंद जी ने यहाँ पे पॉन सेक्रीफाइस किया, Topalov ने बिशप इंटू सी फाइव मारा। Okay, and now next good move आता है रुक सी एट, और इसकी वजह से अचानक से गेम में जो है थोड़ी सी एनर्जी आ गई। ओके, Topalov ने यहाँ पे खेला नाइट बी थ्री, सपोर्ट लगाया सी फाइव के पॉन पे। ओके, नाइट ई फाइव वगैरह यहाँ पे काम नहीं करता है क्योंकि क्वीन ई एट आएगा, और उसके बाद अभी देखिए सी फाइव पे टारगेट है, आप नाइट बी थ्री खेलोगे तो knight B D seven, knight D seven, knight D seven, और यहाँ पर आप देखोगे वो बिशप बचेगा नहीं क्योंकि पिन है, तो rook into D seven exchange देना पड़ेगा और ये ब्लैक के लिए विनिंग हो जाएगा। तो नाइट ई फाइव काम नहीं कर रहा था, नाइट बी थ्री खेला उनने, और अब आनंद जी यहाँ पे खेलते हैं चाल क्वीन सी सेवन। ठीक है, अभी भी आइडिया वही है बिशप इंटू सी फाइव का। यहाँ पर क्वीन बी फाइव जो है चाल मिल गई यहाँ पर Topalov को, और आनंद जी ने यहाँ पे खेला ए सिक्स।
सो now next move आता है यहाँ पर uh, और अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि कि बैक रैंक का एक इशू जो है आनंद जी के लिए हमेशा बना हुआ था और उस बात को लेकर के आनंद जी यहाँ पर सावधान थे, क्योंकि अगर आप सोचो कि सी फाइव पे कुछ करने का तो आपको ये भी नहीं भूलना चाहिए लास्ट में। तो इसीलिए ए सिक्स खेला पहले, क्वीन को पीछे धकेला और बी फोर का पॉन चला गया। अब आप देखो कि जो आनंद जी थोड़ी देर पहले दो पॉन अप थे वो यहाँ पे पॉन डाउन है, लेकिन आने वाली जो पोजीशन आप देखोगे उसमें आपको दिखेगा कि कम से कम उनके पीसेस जो है वो जल्दी तेज़ी से गेम में आ रहे हैं। जैसे नाइट सी सिक्स, तो एक और आखिरी पीस जो है गेम में आ गया, क्वीन ई वन। तो यहाँ पे पहली चीज़ जो आपको सीखनी है इस गेम से कि अगर आपके पास एक आध पॉन ज़्यादा है लेकिन आपके पीसेस बहुत फंस रहे हैं तो इट्स बेटर है कि आप एक आध पॉन दे दो और अपने मोहरों को बोर्ड पर खेलने दो, तभी गेम आपका ठीक जाएगा। क्योंकि आप बहुत पेसिव होकर खेलोगे तो कभी भी गेम को आप लंबा जो है वो नहीं ले जा पाओगे और कहीं ना कहीं गलती जो है वो हो जाएगी। और रुक ए बी एट, और इसके बाद देखिए कि एक पॉन दे दिया यहाँ पर ब्लैक ने, लेकिन ब्लैक के सारे पीसेस आप कंपेयर करो आप तो वाइट से भी ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रहे हैं यहाँ पर। और bishop into E seven, queen into E seven. और ये एक और पॉइंट था कि डेफिनेटली कभी ना कभी ब्लैक चाहेगा कि ए फाइव करे और बी फोर के स्क्वायर पर बहुत ही ज़्यादा जो है कंट्रोल होने की वजह से एक हुक जिसको कहते हैं वो लगा हुआ है और वो जो पॉन है वो कभी ऊपर आ नहीं पाएगा और हमेशा स्पेस जो है वो ब्लैक के पास रहेगा पॉन डाउन होने के बाद भी। नाइट एफ डी टू खेला यहाँ पर। अच्छा, यहाँ तक गेम आते आते हो ये गया था कि Topalov की पोजीशन जो है वो तो ठीक थी, डिसेंट थी, और ब्लैक अभी भी कोशिश कर रहा था कि गेम को इक्वल रखे, लेकिन इनिशिएटिव ब्लैक के पास था। ब्लैक के पास चालें मिल रही थी दबाव डालने के लिए, और Topalov के साथ समस्या ये थी कि वो सेकंड्स में खेल रहे थे। तो आनंद जी ने यहाँ पे इंटरव्यू में बताया कि वो उन्होंने डिसाइड किया था कि वो Topalov को प्रेशर में रखेंगे क्योंकि उनके पास टाइम कम है और 40 चाल कंप्लीट करने तक देखते हैं, क्योंकि अभी भी इक्कीस चालें हुई थी और 19 चालें होना बाकी थी। ओके, यहाँ पर क्वीन बी फोर खेला आनंद जी ने, वही हुक जो है उसको लगा के रखा, क्वीन ई टू आया, so now knight D four, queen पर अटैक किया और एक पीस को और एक्सचेंज किया, knight D four, queen D four, और यहाँ पर Topalov खेलते हैं बी थ्री। तो आनंद जी ने एच सिक्स किया ताकि वो बैक रैंक का इशू भी जो है पूरी तरीके से सॉल्व हो जाए। और नाउ यहाँ पर Topalov खेलते हैं रुक ए टू। अब इस गेम में Topalov की प्रायोरिटी क्या है? Topalov चाहते हैं कि उनके पॉन जो एक्स्ट्रा है बचा रहे, धीरे धीरे गेम जो है वो ऐसे एंडगेम की तरफ जाए जहाँ से वो जो है अपने उस पॉन का फ़ायदा उठा पाएँ या कम से कम इक्वल बनाए रखें, क्योंकि टाइम भी उनको देखना है, उनके पास पंद्रह चालें चलना यहाँ से भी बाकी था। आनंद जी ने ए फाइव किया और वही जो बी फोर का कंट्रोल है उसको बनाए रखा। एच थ्री आया यहाँ पर Topalov की तरफ से, now queen B four, queen E one. ये जो क्वीन ई वन चाल है ये बहुत ही ट्रिकी मूव है क्योंकि आने वाले चाल में नाइट सी फोर वगैरह भी कभी आएगा और इस क्वीन को एक्सचेंज करने की कोशिश जो है वो की जाएगी। अब आनंद जी की कोशिश ये थी कि क्वीन जो है वो एक्सचेंज ना हो, तो उन्होंने खेला रुक सी थ्री। उन्होंने बोला ठीक है मैं यहाँ रुक डालता हूँ और ये डायगोनल का पंगा जो है वो ख़त्म करता हूँ, आपको एक्सचेंज नहीं करने दूंगा, जो कि बहुत ज़रूरी था क्योंकि Topalov सेकेंड्स में खेल रहे थे। रुक बी टू खेला Topalov ने, सो now रुक डी एट, यहाँ पर आया रुक D B one. So Anand ji ने यहाँ पे खेला नाइट डी सेवन। अच्छा, यहाँ पे आनंद जी बोल रहे थे कि उन्होंने सोचा नाइट एच फाइव, लेकिन उनको कुछ मिला नहीं। साथ ही साथ उन्होंने सोचा कि क्या इस रुक को डबल कर सकते हैं, लेकिन इसको रुक को डबल करने में भी वही प्रॉब्लम थी, नाइट सी फोर जो है वो फिर से इक्वलिटी ला रहा था, क्योंकि ए फाइव मर रहा है तो आपको एक्सचेंज करना पड़ेगा। मतलब इक्वलिटी ला रहा है इन द सेंस कि गेम में ब्लैक तो कम से कम नहीं जीत पाएगा उसके बाद। तो Anand ji knight D seven लेके आए, आइडिया नाइट सी फाइव और इवन नाइट ए फोर तक का आइडिया। इन्होंने खेला क्वीन ई टू। अब आइडिया ये है कि बी फाइव पे वो क्वीन को एक्सचेंज करना चाहते हैं, तो आनंद जी की पूरी कोशिश ये थी कि बस क्वीन एक्सचेंज जो है वो नहीं होना चाहिए। उन्होंने खेला रुक बी एट। अभी भी Topalov सेकंड्स में खेल रहे थे और उनको दस चालें पूरी करनी थी। चालीस चालें चलने के बाद ही जो है आ, आपका जो है आ, समय जो है वो ऐड होता है। So rook D one and now Anand ji ने खेला यहाँ पे नाइट सी फाइव और रुक बी वन गए यहाँ पर Topalov, वही मेंटेन करने की कोशिश कर रहे थे पोजीशन में, और आनंद जी ने खेला यहाँ पे रुक डी थ्री। ओके, यहाँ पे शायद नाइट बी थ्री पॉसिबल था, knight B three, rook B three, rook B three, but Anand ji को लग रहा था कि अगर इस तरह का पोजीशन गया तो मोस्टली Topalov जो है मैच बचा लेंगे और कम टाइम में भी खेल जाएंगे। तो ये आपको क्या सीखना है कि अगर आप अपोनेंट के पास टाइम कम हो तो आपको सिंपल एक्सचेंज नहीं करने चाहिए, गेम को कॉम्प्लिकेटेड रखना चाहिए, बोर्ड पर मोहरे रखना चाहिए ताकि अपोनेंट टाइम प्रेशर पे गलती करे। रुक डी थ्री यहाँ पर, सो नाउ ई फाइव यहाँ पे खेला Topalov ने और आनंद जी ने यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे फिर से नेक्स्ट मूव जो है वो है, जैसे अगर ये रुक डी एट करने की कोशिश करें तो नाइट सी फोर के बाद दोनों ही रुक एक्सचेंज मजबूरी में जो है करने पड़ सकते हैं नाइट डी सिक्स के बाद। तो रुक डी फाइव खेला आनंद जी ने यहाँ पे, उन्होंने खेला knight C four, now rook D one, queen D one. मतलब आनंद जी कोशिश कर रहे थे कम से कम पीस एक्सचेंज हो और गेम बना रहे हो। और यहाँ पर वो मूव आती है नाइट ए फोर, जहाँ पर Topalov थोड़ा सा समय उनके पास वैसे सेकंड्स में था, सोचने पे मजबूर हो गए और बिल्कुल ही जो है बॉर्डर लाइन पे पहुंच गए समय ख़त्म होने की। रुक ए वन खेला, बट नाइट सी थ्री के बाद यहाँ पर जैसे ही Topalov ने क्वीन डी सिक्स रखा तब तक उनका समय ऑलरेडी ख़त्म हो चुका था। तो ये हालांकि क्लासिकल चेस में बड़ा ही दुर्लभ अवसर आते हैं जब समय ख़त्म हो जाने की वजह से कोई खिलाड़ी हार जाए, वो भी वर्ल्ड के पूर्व विश्व चैम्पियन इस तरीके से हार जाएं। लेकिन ये गेम आपको सिखाता है कि कैसे आप दबाव में डाल सकते हैं बड़े से बड़े प्लेयर को अगर टाइम कम है, और एक्सचेंज ना करके कुछ इस तरह की चालें चल के जहाँ पे उसको सोचने को मजबूर होना पड़े। और ये एक बेहतरीन जीत Viswanathan Anand जी की। ऑलरेडी ये पोजीशन थोड़ी सी बेटर थी क्वीन बी थ्री, हालांकि नाइट ए फाइव के बाद क्वीन बी टू, रुक ई वन और नाइट डी फाइव, ये ब्लैक को स्लाइट बेटर क्यों है? बिकॉज ऑफ ये नाइट की वजह से, और ये नाइट थोड़ा अभी भी आउटसाइडेड है, अदरवाइज पोजीशन कम हो बस इक्वल है और ये मैच ड्रॉ हो जाता है, जो कि आनंद जी के लिए कोई ख़राब वो नहीं था ब्लैक पीसेस से, और फिर उनको आर्मागोदन खेलना पड़ता। लेकिन इस जीत से Viswanathan Anand जी ने जो है एक बार दिखाया कि बिल्कुल वो तैयार हैं किसी भी तरह की पोजीशन में किसी को भी दबाव में डालने के लिए, और यही काबिलियत जो है उनको, तभी वो 5 बार के विश्व चैम्पियन हैं। और विश्व नंबर 9 पे वापसी जो है वो कमाल की है Viswanathan Anand जी की। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहे ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।